हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। और अभी सुबह का टाइम हो गया है, चाय पी और चुन्नू मुन्नू जो है मेरे, उनको जाकर मैं पहले दाना दी, उसके बाद में फिर खाना दी। तो उन लोगों का आदत है, जो कोको चोको है उसका, कि पहले जो दाना उसका आता है ना वो पहले खाएगा, तब जा कर के चावल दूध रोटी मिक्स करके देती हूँ तो वो खाएगा। नहीं अगर दाना दूँ ना तो फिर वो चावल दूध भी नहीं खाता है। तो पहले उसको दी, उसके बाद में गेट खोली या गेट खोल करके एक चक्कर मतलब कि घूम ली बाहर में। उसके बाद में आ गई हूँ, चाय पी चुकी हूँ, तो बस चाय का जो बर्तन है उसको हटाई और यहाँ पे दूध चढ़ा दी बॉयल होने के लिए। कल रात में ही दूध मैं बॉयल की थी, पर यहीं पे बाहर में ही छूट गया था, रात में मैं फ्रिज में नहीं डाली। वैसे तो ठंड का सीज़न है, पर फिर भी ये पैकेट वाला जो दूध रहता है ना, उसके कोई गारंटी नहीं कि कब फट जाए, अगर थोड़ा सा लापरवाही करे तो। तो उधर मैं दूध चढ़ा दी और इधर मैं क्या कर रही हूँ ना कि आज मैं मसाला भी पीस कर तैयार करूँगी। और मसाले के लिए वही जीरा, काली मिर्च, लहसुन, अदरक और धनिया, वही सब जो मसाला रेगुलर का मसाला होता है ना, तो उसको मैं पीस करके पेस्ट बना करके रखती हूँ। अगर पाउडर बनाने का रहा तो सबको भूंज करके और धो करके भूंज करके पीस कर पाउडर बना लेती हूँ। पर इसका टेस्ट जो है ना सो मुझे अच्छा लगता है, पाउडर वाला से ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसी तरह से पेस्ट बना करके मैं रख लेती हूँ और रात में ही डाल दी थी फूलने के लिए, तो वो भी फूल गया है, तो उसको मैं पेस्ट बना ले रही हूँ और साथ में आलू के पराठे बनाऊँगी। आज विंटर वाली मैं यम्मी वाली पराठे बनाऊँगी, चटपटी सी, और इसके साथ दो तरह की चटनी बनाऊँगी, एक मूंगफली वाली और एक धनिया पत्ते वाली। तो बस यहाँ पे मैं ये सब काम करके सुबह में अगर ये सब काम हो जाए ना, कुछ जैसे किचन का काम हो जाए, नाश्ता का, तो बड़े ही आराम से ये झाड़ू पोछा का काम है या फिर और कोई काम है तो वो सब मैं निपटाती हूँ। और अकेले ही हूँ तो अकेले ये सारे काम मुझे करने पड़ते हैं, जैसे कि घर के काम हुए, किचन का काम जैसे नाश्ता बनाने का रहा, नहाने धोने का रहा, पूजा का काम रहा, या फिर बाहर की साफ़ सफाई का रहा, जैसे झाड़ू देना, पानी से बाहर का जो मतलब कि वो बाहर का जो दरवाजे के सामने जो है ना वो है, तो वो सबको देना है, झाड़ू देना है या पानी से धोना है, तो ये सब मुझे ही करना रहता है। साथ में बंदर को भगाने का भी काम रहता है, क्योंकि बंदर आजकल बहुत ज़्यादा परेशान करने लगा। पहले पालक नहीं खाता था, अब तो पालक मेथी सब खाने लगा है, तोड़ तोड़ करके बर्बाद भी करता है और खाता भी है। तो बस यहाँ पे पूरे घर की डस्टिंग जो है सो मेरी कंप्लीट हो चुकी है। और बोली ना कि अकेले ही बहुत ज़्यादा काम हो जाता है गांव में, तो मतलब कि क्या कहें, जब से आई हूँ ना तब से काम करते करते ही मैं वज़न मेरा कम होते जा रहा है।
वहाँ पे था कि काम वाली रहती थी ना, पर यहाँ पे तो अकेले ही करना पड़ता है, पर अच्छा लगता है, बड़ा ही मन में सुकून मिलता है अपना हाथ मतलब अपने हाथों से अपने घर का काम करके तो अच्छा लगता है। हाँ, थोड़ी मोड़ी थकान तो ज़रूर होती है, क्योंकि बहुत लंबा चौड़ा मतलब कि घर है, छत है, उसके बाद में बाहर का है, तो ये सब करते करते थोड़ी सी थकान तो हो ही जाती है। पर फिर भी उतना नहीं थकान होती थी जैसे कि वहाँ पे थी ना, तो काम तो काम वाली करती थी, पर बैठे बैठे ही थकान होती थी। वो वाली थकान नहीं होती है, ये खुशी वाली थकान होती है। चलिए, बाहर चुन्नू मुन्नू को थोड़ा सा मैं खिला ली और आ गई हूँ पूरे घर में, जैसे कि पोछा का काम भी मेरा कंप्लीट हो गया है। और जब हॉल में यहाँ पे आती हूँ ना, तो पहले मैं ये बेसिन जो है सो इसको धो देती हूँ, साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि पूजा का बर्तन यहीं पे मैं धोती हूँ, तो यहाँ पे इसको अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। और जो भी नीचे पानी गिरा हुआ रहता है तो इसी के साथ साथ मतलब कि ये भी साफ़ हो जाता है। तो बस यहाँ पे आज पोछा का काम भी अभी ख़त्म हो गया। और इस काम के लिए मुझे ना हस्बैंड से रोज़ डांट पड़ती है, रोज़ ही लड़ाई हो रही है, मतलब जब से विंटर शुरू हुई है ना तब से, कि क्यों तुम रोज़ के रोज़ पोछा मारती हो। तो देखिए, गर्मी का सीज़न हो या फिर सर्दी का सीज़न हो, पोछा लगाना मतलब कि कोई ख़राब चीज़ तो नहीं है, अच्छा ही है, पर हस्बैंड से रोज़ मुझे बात सुननी पड़ती है। और मैं जानती हूँ वो इसलिए डांटते हैं कि कहीं ठंड न लग जाए मुझे, पर मेरे मन में क्या है ना कि अगर चलूँ तो मेरे पैर में ना थोड़ा सा भी डस्ट नहीं आना चाहिए। जैसे कि डस्ट तो बाहर से बहुत आता है ना, तो वैसे तो दिन भर मतलब कि डस्ट, खिड़की दरवाज़ा मेरा बंद ही रहता है, फिर भी डस्ट हवा के साथ तो आ ही जाती है घर में, पर फिर भी कोशिश करती हूँ कि पैर में डस्ट ना लगे, तो इसलिए मैं पोछा मारते रहती हूँ कि नहीं चलो अभी मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा गंदा है तो पोछा मैं लगा लेती हूँ। और इस चीज़ के लिए हमेशा हस्बैंड से मुझे डांट पड़ती है, हमेशा ही इस चीज़ को लेकर के लड़ाई होती है कि तुम रोज़ रोज़ पोछा क्यों मारती हो। तो बस वहाँ पे मैं पोछा कर ली, उसके बाद में नहाई, पूजा की। और पूजा करने से पहले मैं लिपस्टिक नहीं लगाती हूँ। यहाँ पे आप लोगों को दिखा रही हूँ कि दूध बॉयल हो चुका है, आलू बॉयल हो चुका है और मसाला भी तैयार हो गया है। तो इस सबको रख दूँगी फ्रिज में। और आप लोगों को बताऊँ कि मैं पूजा के पहले लिपस्टिक नहीं लगाती हूँ, कंघी भी नहीं करती हूँ। अगर कभी रहा, अगर कंघी धुला हुआ तो मैं कर लेती हूँ, नहीं तो नहीं करती हूँ। मैं पहले सबसे पहले नहा करके भगवान का पूजा करती हूँ और भगवान को जो सिंदूर लगाती हूँ उसी से अपने मांग में भी सिंदूर लगा लेती हूँ, मांग भर लेती हूँ। और उसके बाद में तब जा कर के पूजा खा कर ली, प्रसाद खा ली, तब जाकर मैं कंघी करती हूँ या लिपस्टिक लगाती हूँ। क्योंकि लिपस्टिक का क्या रहता है ना कि होठ में कभी भी लगा लेते हैं ना तो जूठा हो जाता है। तो इसलिए ऐसे तो मैं एक लिपस्टिक रखती हूँ, जब कभी पूजा रहा तो पूजा के लिए हाथ से उस लिपस्टिक को लेकर के तब लगाती हूँ। और नहीं तो ये सब जो है तीन चार लिपस्टिक मेरे पास है, वो मैं इसी तरह से लिपस्टिक जैसे सब लगाते वैसे मैं भी लगा लेती हूँ, एक पूजा के लिए रखती हूँ। तो बस वही है, उसके मतलब कि पूजा करने के पहले मैं लिपस्टिक नहीं लगाती हूँ। तो यहाँ पे मैं दो तरह का चटनी बनाऊँगी आज, ये विंटर वाली। तो सबसे पहले मैं क्या की कि मिर्च और लहसुन को अच्छे से भून ली। उसके बाद में जब अच्छी वाली खुशबू आने लगी तब उसमें मैं जीरा डाली, साथ में डाली मैं तेल और उसको भी अच्छे से मतलब भून ली। जब लाल हो गया तब ये टमाटर डाल दी और नमक डाल दी। अच्छा, अगर आप टमाटर खाने का शौकीन है ना तो कभी भी टमाटर को ना मतलब किस तरह से भून करके ही बनाइएगा। टमाटर में मिलता है हमें लाइकोपिन, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो अगर भून दीजिएगा ना तब पूरा मतलब कि उसका लाइकोपिन जो है सो हमारे बॉडी में वो फ़ायदा करेगा, वो बॉडी में लाइकोपिन जाएगा। अगर भून करके नहीं बनाइएगा, कच्चा बनाइएगा ना, तो वो लाइकोपिन का फ़ायदा हमारे बॉडी में नहीं मिलता है। तो बस वो टमाटर को मैं अच्छे से भून ली। उसके बाद में यहाँ पे मैं मिर्च, उसके बाद में ये थोड़ी सी डाली इसमें तिल, और तिल को भी अच्छे से भून ली। उसके बाद थोड़ा सा तेल डाल करके भून ली और उसके बाद में मूंगफली मैं भून के रखती हूँ तो उसको डाल दी, भून ली अच्छे से और ठंडा होने के लिए छोड़ दी। इधर आलू के जो छिलका है उसको भी हटा ली और यहाँ पे ये चटनी को पीस ले रही हूँ। तो आधा टमाटर और मिर्च लहसुन जो भून के रखी थी वो इसमें डाली बादाम वाले में, और आधा टमाटर में डाली धनिया पत्ते वाले में। और दोनों ही ये विंटर वाली जो चटनी है ना, सर्दियों वाली जो ये नाश्ता है सुबह का, आलू का पराठा और ये दो तरह का चटनी और चाय, तो ये बहुत ही यम्मी वाली चटनी होती है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तिल दे करके या फिर नारियल दे करके। अगर नहीं तो फिर अगर टमाटर भी अगर घर में कभी-कभी क्या होता है कि नहीं रहता है ना, तो आप उसके जगह पे बादाम दे दीजिए, तिल दे दीजिए और उसमें एक कटोरी दही डाल दीजिएगा तो वो भी अच्छा लगता है। अगर तिल नहीं है तो नारियल डाल दीजिए, मूंगफली डाल दीजिए और दही डाल करके पीस लीजिए या फिर टमाटर डाल कर पीस लीजिए, तो ये भी बहुत अच्छा लगता है ये चटनी। और बस यहाँ पे गर्मा गर्म मैं पराठे सेक ले रही हूँ और उसके बाद में मैं पराठे सेकी, उसके बाद में कुछ देर के लिए बाहर जा कर के बैठी और नाश्ता करके बाहर जा कर के बैठी। तो देखिए कि मेरा ना एक दो केस जो है ना सो पके हुए दिख रहे थे, तो जाना है मार्केट, तो क्या की कि मैं बाल धो करके फिर नहाई। और सुबह में बहुत ज़ोरों की ठंडी थी ना, तो मैं नहीं बाल धो करके नहाई कि नहीं चलो बाद में देखूँगी, पर मार्केट जाने का था तो देखी कि दो चार बाल, दो चार नहीं बहुत सारे बाल पके हुए थे, तो सोची कि नहीं चलो पहले मैं कलर कर लेती हूँ उसके बाद में। तो कलर की उसके बाद में नहाई और नहा करके यहाँ पे आ गई हूँ। तुलसी जी को दिखाई कि पहले जो भी पूजा का फूल बेलपत्र रहता था ना, मैं यहीं पे डाल देती थी।
तो देखिए कि बहुत सारा फूल बेलपत्र जमा हो गया है और थोड़ा सा गड्ढा भी था। तो इसको मैं आज सोची ना कि चलो यहाँ पे ये मिट्टी से भर देती हूँ और एक दो गेंदा का फूल था तो वो खिल नहीं रहा था तो उसको सोची कि चलो यहाँ से हटा देती हूँ। बाल्टी में अपराजिता लगाई थी तो सीज़न जब था ना अपराजिता फूल का तो खूब अच्छे से अपराजिता फूल खिली हुई थी। पर अभी तो सीज़न नहीं है ना, ऑफ़ हो गया इसका सीज़न तो उस बाल्टी को हटा करके यहाँ पे चारों तरफ़ से मैं मिट्टी भर करके और अच्छे से मतलब पूजा करने में ना अच्छा लगता है अगर मिट्टी भरा हुआ रहे, साफ़ सुथरा रहे तो। तो बस उसी को मैं साफ़ सुथरा कर ले रही हूँ। यहाँ पे आई थी कि ये फूल जो है ये मिट्टी भर देती हूँ तो अच्छे से पूजा करते समय अच्छा लगेगा मतलब पूजा करूँ तो उस तरह से पत्ता पुत्ती बिखरा हुआ ना रहे। तो ये फूल जो है ना, अड़हुल का फूल आप लोग देखे होंगे, अगर पुराने व्यूवर्स होंगे तो ये फूल कितना अच्छा खिलता था ना। पर पता नहीं इस साल क्या हो गया, इसमें उजला उजला ना कीड़ा लग गया जैसे कि पत्ता सब में। तो पूरा पत्ता जो है ना सो मुरझा रहा है। तो हस्बैंड बोले कि देखो इसको काट दो, नहीं तो बिल्कुल ही ये सूख जाएगा। और नहीं अगर काटी तो सूख जाएगा। जैसे कि यहाँ इसका बगल में आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो अभी देखिए इस तरह का हो गया, बहुत सूखा हुआ पत्ता आप देख सकते हैं कि गिरा हुआ। तो ये कनेल का फूल है ना, ये भी सूख रहा था तो इसको भी काट दी। तो देखिए कितना अच्छा से ये पचकी फेंके हुए हैं तो इसीलिए इसको भी कटवा दी कि नहीं चलो ये कट जाएगा तो कम से कम पचकी फेंकेगा। तो देखेंगे अगर पचकी फेंके इसमें अच्छा अगर मतलब पत्ता आया तो ठीक है, नहीं तो इसको हटा करके जड़ से ही हटा करके दूसरा पौधा यहाँ पे लगा देंगे। अच्छा हमेशा बोलती हूँ ना कि डस्ट आता है, डस्ट आता है, ये देखिए इसको पूरा मिट्टी का ये पूरा टीला लगा हुआ है जो कि कोयला निकाला जा रहा है। तो यहीं से जो डस्ट है ना सो पूरे गांव में हम लोगों का भरे हुए हैं और पूरा गांव का लोग जो है ना परेशान है इस डस्ट से। कोई भी कपड़ा पसारिए तो पूरा डस्ट पड़ जा रहा है, घर में, बर्तन में, माने बहुत लोग परेशान है। बहुत तरह की कोशिश भी की है कि किसी तरह से ये डस्ट बंद हो जाए, मतलब कि ये कोयला जो कोरा जा मतलब कोयला कोरा जा रहा है वो बंद हो जाए ताकि डस्ट हम लोग के घर में ना आए। पर ये लोग सुनते नहीं हैं, बहुत ही मतलब डस्ट तो आ ही रहा है, साथ साथ बहुत बड़ी बड़ी दुर्घटनाएं भी हो रही है यहाँ पे। पर फिर भी ये लोग नहीं मान रहे हैं तो अब क्या कर सकते हैं, हम लोगों के हाथ में तो है नहीं। अपना खिड़की दरवाज़ा मान लीजिए कि सर्दी का समय है तो मान लेते हैं कि खिड़की दरवाज़ा हम लोग बंद करके रखते हैं तो चलो थोड़ा सा कम डस्ट आता है। लेकिन बहुत सारे गांव में हमारे आदमी हैं कि खिड़की दरवाज़ा तो चौबीस घंटा बंद करके नहीं रखेंगे, या फिर छोटे छोटे बच्चे हैं तो वो लोग बाहर निकलेंगे ही तो बहुत डर लगता है कि आने वाले समय में जो भी डस्ट है हमारे फेफड़ा में जा रहा है, हमारे शरीर में जा रहा है, तो बीमारी भी होने की संभावनाएं हैं। पर क्या कर सकते हैं, ये लोग सुनते नहीं हैं। तो बस वो सब की, उसके बाद में नहाई थी, उसके बाल उल सूख गया था तो चली गई मैं मार्केट। मार्केट से जा कर के ये सब सब्जी लाई हूँ। वैसे तो हस्बैंड जाते तो वो भी सब सब्जी ले ही आते। चार पैकेट दूध लाई, दो पैकेट फ्रिज में रख दी, दो पैकेट यहाँ उबाल करके रखूँगी। और कल वाला जो दूध था उसमें मैं जोरन डाल दी।
और हस्बैंड जाते हैं तो अपने मन से लाते हैं, कुछ कुछ सब्ज़ी कुछ लिए कुछ नहीं, उनको जो बुझाता है सो लेते हैं। और मैं जाती हूँ तो थोड़ा थोड़ा सा ना हर तरह का सब्ज़ी मैं ले लेती हूँ, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा थोड़ा सा ज़रूर लेती हूँ, आधा किलो एक किलो जो मुझे लगता है कि हाँ अच्छा है, फ्रेश है। और हस्बैंड फ्रेश सब्ज़ी ही लाते हैं, पर वो सब मिला करके नहीं लाते। जैसे मैं गोभी लाई, सीम लाई, बीन लाई, तो ये सब बहुत तरह का लाई। अच्छा, आज मैं खजूर का गुड़ लाई, क्योंकि मेरा मन बहुत दिन से कर रहा था खजूर का गुड़ खाने का। पर आप लोग एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि अगर आप लोग खजूर का गुड़ खाते हैं ना और सोचते हैं कि नहीं ये तो गुड़ है और बहुत हेल्दी है, हम लोग चीनी नहीं खाते हैं, हम लोग गुड़ का अगर मतलब कि चाय पीते हैं या फिर गुड़, इस गुड़ को इस्तेमाल करते हैं कि अरे खजूर वाला गुड़ है, हेल्दी है, तो बिल्कुल ही सावधान हो जाइए, क्योंकि इस गुड़ में भी ना फिफ्टी परसेंट चीनी रहता है। और ये बात मैं किसी के बोले हुए बात को नहीं बोल रही हूँ, अपने आँख से देखी हुई हूँ कि इसमें फिफ्टी परसेंट चीनी डाल करके तब इस गुड़ को जमाया जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान हमेशा रखिएगा। हाँ, चीनी अगर ये सोच करके खाइए कि चलिए फिफ्टी परसेंट ही चीनी खा रही हूँ, फिफ्टी परसेंट गुड़ खा रही हूँ खजूर वाली, तो ये चलेगा। पर अगर सोचिएगा कि नहीं मैं तो गुड़ का मतलब जो भी खा रही हूँ सो गुड़ का बना हुआ खा रही हूँ, तो ये गलत रहेगा। तो बस यहाँ पे आप लोगों को दिखा दी और चाय लेकर के आ गई हूँ अपने कहाँ बोलूँ, स्वर्ग में। <laughs> ये मेरे लिए मेरा स्वर्ग ही है। मुझे बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे बैठना, यहाँ पे घूमना, हमेशा मैं आप लोगों को बोलती हूँ। पर अभी क्या हो गया है ना कि सर्दी के सीज़न में ना बाहर में धूप भी रहता है। और ये देखिए कोको को, ये जहाँ पे बैठिएगा ना यही नहीं चारों रहता है, पर पता नहीं अभी तीनों कहाँ है। अभी यही देखिए ये अपना मालिश करवा रहा है। तो चलिए इसी चाय के साथ और इन फूलों के साथ आज की वीडियो को भी एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।